जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Apex Study Hub में। तो इस वीडियो में हम करेंगे NDA 1 2021 के साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो आपको बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं, क्योंकि इससे आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और साथ ही ये क्वेश्चन करने से आपको और भी आप के कॉन्सेप्ट जो हैं छोटे-छोटे जो क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। तो इसका पहला पार्ट मैं अपलोड कर चुका हूँ, यह है दूसरा पार्ट, तो करना शुरू करते हैं। एक बिजली के बल्ब का तंतु एक में दस मिनट के लिए एक एम्पियर धारा खींचता है। परिपथ में से प्रवाहित होने वाले विद्युत आवेश की मात्रा ज्ञात कीजिए। तो देखिए, हमारे पास आवेश की मात्रा निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है Q is equal to I T। यहाँ I होती है करंट, यानी I हमारे लिए दे रखा है एक एम्पियर और टाइम दे रखा है हमारे लिए दस मिनट। देखिए टाइम जो है मिनट में नहीं होकर सेकंड में होना चाहिए, तो इसको हम साठ से गुणा कर देंगे, क्योंकि वो एम के एस में टाइम सेकंड में होता है। तो जब इसको गुणा करेंगे तो आएगा हमारा छः सौ और जो होगा कूलाम, इसका मतलब छः सौ कूलाम आवेश इसमें प्रवाहित होगा। तो इसके लिए ऑप्शन सी सही है। चलिए आगे क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रकाश किरणों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो प्रकाश, ऑप्शन ए, प्रकाश भिन्न भिन्न माध्यम में भिन्न भिन्न चाल से चलता है। ये कथन ठीक है, क्योंकि प्रकाश जैसे जैसे मीडियम बदलता रहता है उसकी वेलोसिटी भी बदलती रहती है। आगे चलते हैं। प्रकाश वायु में तीन सौ मिलियन प्रति मीटर सेक प्रति तीन सौ मीटर प्रति सेकंड की चाल से गमन करता है, तो ये भी सही है। प्रकाश की जो चाल होती है वायु में वो तीन सौ मिलियन, या हम कह सकते हैं three into ten to the power eight metre per second होती है। आगे बात करते हैं, प्रकाश जैसे ही जल की सतह को त्यागता है और वायु में प्रवेश करता है तो उसकी चाल धीमी हो जाती है। तो ये बात गलत है, क्योंकि जब भी लाइट रेयरर डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाती है तो उसकी जो वेलोसिटी है वो बढ़ जाती है, ना कि कम होती है। क्योंकि डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाने पर डेंसर मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है उसकी तुलना में रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी एन अपवर्तनांक वो कम होता है, जिस वजह से वहाँ वेलोसिटी बढ़ जाती है। इसका मतलब यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, तो हम ऑप्शन सी को सही कर देते हैं। चलिए, और ऑप्शन डी की बात करें तो देखिए इसमें क्या दे रखा है कि प्रकाश जैसे ही कांच की सतह को त्याग करता है और वायु में प्रवेश करता है तो उसकी चाल बढ़ जाती है। यह बात हमने बता दी कि डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगा तो प्रकाश की चाल बढ़ जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन हम करते हैं अपना। निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र वैद्युत शक्ति को नहीं दर्शाता है? तो विद्युत शक्ति की बात करते हैं, जिसे हम P से रिप्रेजेंट करते हैं, तो P के हमारे पास फॉर्मूले होते हैं आई स्क्वायर आर हमसे पूछा है कौन सा फॉर्मूला नहीं दर्शाता है, तो पहला ठीक है। दूसरे की बात करते आगे देखते हैं, इसका फॉर्मूला एक होता है P is equal to V I और एक फार्मूला होता है वी स्क्वायर अपॉन आर. इस तरह से ये तीनों फॉर्मूले हमारे विद्युत शक्ति को दर्शाते हैं। तो बचा हुआ फार्मूला बी, ऑप्शन बी सही है क्योंकि ये विद्युत शक्ति को नहीं दर्शाता है। आगे चलते हैं। एक कांच का प्रिज्म श्वेत प्रकाश को विभिन्न रंगों में विभक्त करता है। इस परिघटना को प्रिज्म द्वारा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण डिस्पर्सन कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चलिए इसको देखते हैं। प्रकाश के परावर्तन के कारण लाल प्रकाश का सर्वाधिक विचलन होगा, प्रकाश के अपवर्तन के कारण बैंगनी प्रकाश का सर्वाधिक विचलन होगा, प्रकाश के अपवर्तन के कारण लाल प्रकाश का सर्वाधिक विचलन होगा, प्रकाश के परावर्तन के कारण बैंगनी प्रकाश का सर्वाधिक विचलन होगा। तो सबसे पहले जो डिस्पर्सन यानी विक्षेपण की क्रिया होती है वो अपवर्तन पर आधारित होती है, तो इसका मतलब ऑप्शन ए और डी हमारे गलत है क्योंकि इनमें परावर्तन हो रहा है। फिर बात करते हैं किस रंग के प्रकाश का अप विचलन सबसे ज़्यादा होगा। तो देखिए जिसके लिए अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है उसी का विचलन सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो हमारे लिए यहाँ पर बैंगनी रंग का जो प्रकाश होता है उसके लिए अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है, जिस वजह से बैंगनी रंग का विचलन सबसे ज़्यादा होता है। और लाल रंग की बात करें तो इसका विचलन सबसे कम होता है क्योंकि इसका अपवर्तनांक सबसे कम होता है। तो ऑप्शन बी हमारा सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। पुनरावृत्त परावर्तनों के कारण किसी बड़े हॉल से सृजित की गई ध्वनि बनी रहती है, इस परिघटना को कहा जाता है या क्या कहते हैं? तो देखिए जब हम बड़े-बड़े हॉल के अंदर ध्वनि होती है, बार-बार दीवारों से टकराकर बार-बार उसका परावर्तन होता रहता है, तो इस घटना को हम बोलते हैं अनुरणन। देखिए तो इसलिए ऑप्शन इसका ए सही है। विक्षेपण की बात करें तो वो एक अलग घटना है और अपवर्तन और विवर्तन अलग घटना है। अनुरणन इस घटना को बताता है कि अनुरणन में बार-बार ध्वनि परावर्तित होकर आती रहती है और हॉल में बनी रहती है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। जब किसी अणु द्वारा प्रकाश प्रकीर्णित होता है और प्रकीर्णित प्रकाश की आवृत्ति परिवर्तित होती है तो इस परिघटना को क्या कहते हैं? तो देखिए इसके बारे में जो बताया था वो थे रैले ने, कि प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना के बारे में बताया था रैले ने, तो ऑप्शन ए सही है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। साबुन की शोधन क्रिया के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तेल और मैल मिसेल के केंद्र में एकत्र हो जाते हैं, ये बात सही है कि जो तेल और मैल होते हैं वो मिसेल के केंद्र में इकट्ठे हो जाते हैं, जिससे वो आसानी से कपड़ों से अलग हो जाते हैं। साबुन मिसेल प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं, ये बात सही है। साबुन के जो मिसेल होते हैं बहुत छोटे कण होते हैं जिनसे प्रकाश का प्रकीर्णन भी होता है। अगला हमारा ऑप्शन है साबुन दीर्घ श्रृंखला कार्बोक्सिलिक अम्ल के अमोनियम लवण होते हैं, तो ये ऑप्शन हमारा गलत है, क्योंकि जो साबुन होते हैं वो सोडियम और पोटेशियम के लवण होते हैं, ना कि अमोनियम के। तो ये ऑप्शन हमारा सही है क्योंकि ये साबुन के संबंध में नहीं है। आगे बात करें, साबुन कठोर जल से कैल्शियम और मैग्नीशियम आयनों के साथ अबले अभिक्षेप बना लेता है, तो ये ऑप्शन, ये बात सही है, इसलिए ये ऑप्शन नहीं हो सकता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल टमाटर में प्रमुख रूप से पाया जाता है? तो इनमें से जो ऑक्सैलिक एसिड होता है वो टमाटर में मुख्य रूप से पाया जाता है अधिक मात्रा में। हालांकि इसमें टमाटर के अंदर कई सारे ऐसे एसिड पाए जाते हैं, लेकिन उसमें ऑक्सैलिक एसिड बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर हमारे। निकेल उत्प्रेरक का उपयोग करते हुए वनस्पति तेलों का हाइड्रोजनीकरण निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो देखिए, हाइड्रोजनीकरण का मतलब हो गया, यानी जब हम कार्बनिक यौगिकों की बात कर रहे हैं, हाइड्रोजनीकरण का मतलब हाइड्रोजन का जुड़ना, और कार्बनिक यौगिकों में हाइड्रोजन के जुड़ने की क्रिया को हम संकलन अभिक्रिया कहते हैं, जो कि निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में कराई जाती है। तो इसका ऑप्शन सी सही है, क्योंकि यह संकलन अभिक्रिया का उदाहरण है, यानी एडिशन रिएक्शन, इसमें हाइड्रोजन आकर यौगिक में जुड़ जाती है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता है? ए, परमाणु में अधिकांश स्थान रिक्त होता है, तो ये निष्कर्ष निकलता है रदरफोर्ड के प्रयोग से ही। नम दो, दो की बात करते हैं, परमाणु की त्रिज्या नाभिक की त्रिज्या का लगभग दस की घात पाँच गुना है, तो यह निष्कर्ष भी उनके प्रयोग से निकलता है। आगे बात करें, इलेक्ट्रॉन स्थिर ऊर्जा के वृत्तीय पथ पर गति करते हैं जिन्हें कक्षा कहते हैं यानी ऑर्बिट कहते हैं। अगला हमारा ऑप्शन है कि परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में केंद्रित होता है, तो ये बात भी हमारी सही है। तो ऑप्शन सी जो है वो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सही निकलेगा, क्योंकि ये अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग से नहीं निकलता है। ये प्रयोग ये तो बताता है कि इलेक्ट्रॉन कक्षाओं में गति करता है, लेकिन वो ये नहीं बताता है कि वो स्थिर ऊर्जा की कक्षाओं में गति करता है और बिना ऊर्जा को खत्म करे हुए गति करता है। तो हमारा ऑप्शन सी सही है, जो कि अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग के बारे में नहीं है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ कार्बन का अपररूप नहीं है? तो ये आप सभी जानते होंगे, कार्बन के अपररूप हीरा होता है, ग्राफीन होता है यानी ग्रेफाइट होता है और फुलरीन होता है। इसका मतलब फ्लाई एश हीरे कार्बन का अपररूप नहीं है, तो ऑप्शन सी सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। भुजा चूना सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बनाने के लिए बिना भुजे चूने सी ए ओ की क्रिया जल के साथ अभिक्रिया किसका उदाहरण है? तो देखते हैं ये अभिक्रिया किसका उदाहरण है। तो ये अभिक्रिया क्या विस्थापन अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अपघटन या ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। तो समझिए, जब सी ए ओ की क्रिया एच टू ओ से कराई जाती है तब हमारे पास सी ए ओ एच का होल ट्वाइस मिलता है, ठीक, जो कि हमारा बिना भुजा चूना है। तो आपने खुद भी देखा होगा जब भुजे हुए बिना भुजे चूने के अंदर हम पानी डालते हैं, यानी पानी डालते हैं तो उसके अंदर एक क्रिया होने लगती है जिससे उसका ताप बढ़ जाता है। जिन क्रियाओं में ताप बढ़ जाता है यानी ऊष्मा निकलती है, ऐसी क्रियाओं को ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। इसका मतलब सी ए ओ की जल के साथ जो क्रिया है वो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण है। इसका मतलब ऑप्शन डी सही है। निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप हाइड्रोजन गैस का विमोचन नहीं होता है? ए तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के घोल के साथ जस्ता धातु की अभिक्रिया, तो इसमें हाइड्रोजन गैस निकलती है क्योंकि जिंक तनु सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H two S O four से हाइड्रोजन को हटा देता है और अपने आप आ जाता है, जिससे हाइड्रोजन गैस निकलती है। आगे हम बात करते हैं पेरिस प्लास्टर में जल मिश्रित करने पर, यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी में जल मिलाने पर। देखिए जब पीओपी में जल मिलाया जाता है तो पीओपी का हम सूत्र की बात करते हैं, वो होता है C A S O four dot half H two O, और जब इसके साथ जल मिलाया जाता है, देखिए इसको हम दो अणु ले लेते हैं इसके, और जब इसके साथ जल मिलाया जाएगा तो ये जाके बन जाता है जिप्सम, जिसका सूत्र होता है C A S O four dot two H two O. तो देखिए यहाँ पर इस क्रिया में किसी भी तरह से हाइड्रोजन गैस नहीं निकलती है। इसका मतलब ऑप्शन बी सही है कि इसमें हाइड्रोजन गैस नहीं निकलती है। चलिए आगे दूसरे ऑप्शन की भी हम बात कर लेते हैं। देखिए जस्ता धातु को सोडियम हाइड्रोक्साइड के घोल के साथ गर्म करने पर, तो इसमें भी हाइड्रोजन गैस निकलती है जब जिंक को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म किया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं पोटेशियम धातु की जल से क्रिया। तो पोटेशियम जब जल से क्रिया करता है तो वो के ओ एच बनाता है और जिसमें हाइड्रोजन गैस भी निकलती है। तो आगे हम क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि यह है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत नहीं है? तो इसमें देखिए जैव स्रोत वो होते हैं जो कि हम नहीं बनाते हैं, मतलब हमारी प्रकृति से ही मिलते हैं। तो देखिए इसमें से लकड़ी हमें प्रकृति से मिल जाती है, एक बायो बायो सोर्स है वो एनर्जी का, गोबर गैस है, कोयला है। नाभिकीय रिएक्टर बायो सोर्स नहीं है क्योंकि इसको डेवलप मैं इंसानों ने किया है, यानी हमने बनाया है, इसको हम बनाते हैं, तो वो जैव स्रोत नहीं है ऊर्जा का। आगे चलते हैं।
तारों का टिमटिमाना किस कारण से होता है? ए, तारों के प्रकाश की विशिष्ट आवृत्ति के कारण, ये ऑप्शन सही नहीं है। महासागर की सतह से तारों के प्रकाश के परावर्तन के कारण, ये ऑप्शन भी सही नहीं है। तारों के प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण, ये ऑप्शन सही है, क्योंकि तारों से जो प्रकाश आता है वो पृथ्वी के वायुमंडल की विभिन्न परतों से यानी कई सारी जो लेयर हैं उनसे होकर गुजरता है और इन परतों का तापमान और इनका घनत्व लगातार बदलता रहता है, जिस वजह से इनसे आने वाला प्रकाश बार-बार रुक रुक कर या विक्षेपित होकर आता है। फिर जब हमारी आंखों में आता है तो वो रुक रुक कर आने के कारण जलते बुझते यानी टिमटिमाते हुए तारे नज़र आते हैं। तो ऑप्शन सी सही है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि तरंग की आवृत्ति की इकाई नहीं हो सकती? देखिए इसमें अगर हम बात करें, सबसे पहले देखिए मैं बात करता हूँ हर्ट्ज की, तो ये आप जानते हैं कि ये आवृत्ति की इकाई होती है। फिर बात करते हैं सेकंड इनवर्स की, तो ये भी आवृत्ति की इकाई होती है क्योंकि हर्ट्ज और सेकंड इनवर्स सेम होते हैं। अब इसका मतलब जो हमारी ध्वनि की इकाई होती है यानी ध्वनि तरंग की आवृत्ति की इकाई, वो समय यानी समय इनवर्स हो सकती है, यानी टाइम इनवर्स होगी। तो टाइम इनवर्स अगर हम सेकंड की जगह पर मिनट भी कर देंगे तो वो भी उसकी इकाई होगी। और यहाँ बचती है डेसिबल, जो कि ध्वनि की आवृत्ति की इकाई नहीं होती है। तो ऑप्शन ए सही है। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। किसी सरल आवर्त दोलक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कार्यकारी बल माध्य स्थिति से विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होता है और समान दिशा में होता है। ऑप्शन गलत है, क्योंकि जो कार्यकारी बल होता है वो अनुक्रमानुपाती तो होता है माध्य स्थिति से विस्थापन के, पर वो उसकी विपरीत दिशा में होता है। इस तरह से ऑप्शन बी को देखें तो ऑप्शन बी सही है, क्योंकि जो बल उस पर लगता है वो माध्य स्थिति से विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होता है, परंतु विपरीत दिशा में होता है, क्योंकि वो उसको बार-बार उसकी माध्य स्थिति में लाने का ही काम करता है। तो ऑप्शन बी इसका सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो देखिए बीट यानी विस्पंद के एक ऐसी परिघटना है जो तब घटती है जब दो गुणावृत्ति तरंगों की आवृत्तियां, अब देखिए बीट की यानी जो विस्पंद की घटना होती है वो तब होती है जब हमारे पास जो दो वेव्स हैं, दो तरंग हैं, उनकी आवृत्ति लगभग समान होती है, तब यह घटना घटती है, यानी ऑप्शन डी सही है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। बीज के अंकुरण के दौरान भ्रूण का जो भाग जड़ के रूप में वर्धित होता है वह है। तो देखिए जब बीज को बोया जाता है और उसका भाग जब जड़ के रूप में बनता है तो उसमें से जो मूलांकुर भाग होता है वो जड़ के रूप में बढ़ने लगता है। तो ऑप्शन ए इसका सही है। तो ऑप्शन ए को हम करेक्ट कर देते हैं और फिर अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है, किसी वायु कांच परिसीमा पर प्रकाश तरंगें आपतित होती हैं, कुछ प्रकाश तरंगें परावर्तित होती हैं और कुछ कांच के कांच में अपवर्तित होती हैं। आपतित तरंग और अपवर्तित तरंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गुणधर्म एक समान है? अब देखिए, जब भी प्रकाश का अपवर्तन होता है तो उस घटना में उसकी चाल, उसकी दिशा, उसकी चाल और दिशा दोनों ही बदल जाती है और द्युति यानी ब्राइटनेस भी उसकी बदल जाती है। जो गुण एक समान रहेगा वो है उसकी आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी उसकी सेम रहेगी, वो नहीं बदलेगी। तो ऑप्शन डी हमारा सही है, क्योंकि ये जो है वो आवृत्ति है वो नहीं बदलती है और वो सेम रहती है, जबकि चाल, दिशा और ब्राइटनेस अपवर्तनांक के बदल जाने के कारण बदल जाती हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है, किसी प्रारूपिक पुष्प में अंकुरित होने वाले परागकण बीजांड में पहुंचने से पहले जयांग के कई भागों में से होकर गुजरते हैं। नीचे जयांग के भागों की सूची विभिन्न संयोजनों में दी गई है। उस संयोजन को चुनिए जो पराग नलिका पथ यात्रा के सही अनुक्रम को दर्शाता है। तो देखिए, सबसे पहले जब परागकण किसी भी जयांग पर पहुंचता है वो तो सबसे पहले उसके वर्तिकाग्र पर पहुंचता है, ठीक, और वर्तिकाग्र पर पहुंचने के बाद वो वर्तिका में से होता हुआ अंडाशय में पहुंच जाता है। यानी हमारा क्रम होता है वर्तिकाग्र पर, फिर वर्तिकाग्र यानी वर्तिका का सबसे अगला भाग, आगे वाला भाग, तो वर्तिकाग्र पर पहुंचकर वो पहुंचता है वर्तिका में, उसके बाद वो चला जाता है अंडाशय में। इस क्रम के हिसाब से जो ऑप्शन बी है वो सही है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। यदि मानव रक्त को दो परसेंट अपमार्जक में घोला जाए या घोला रखा जाए तो लाल रुधिर कणिकाओं आरबीसी का क्या होगा? तो यहाँ ध्यान दें हम, जो आरबीसी होती है उसके अंदर जो सॉल्ट की डेंसिटी होती है वो 0.9% होती है, और जबकि हम जिस अपमार्जक में घोल रहे हैं उसमें वो दो परसेंट है। इसका मतलब अगर हम पानी की डेंसिटी की बात करें, पानी की अगर हम सांद्रता कंसंट्रेशन की बात करें, तो वो कोशिका के अंदर यानी आरबीसी के अंदर ज़्यादा होगी और उसके बाहर कम होगी, जिसको बैलेंस करने के लिए अंदर से यानी आरबीसी के अंदर से पानी बाहर निकलता रहेगा तब तक जब तक कि वो बैलेंस दोनों तरफ नहीं हो जाती है। इस तरह से जब लगातार पानी कोशिका के अंदर से बाहर निकलता रहेगा निकलता रहेगा तो इससे जो आरबीसी होगी वो संकुचित हो जाएगी यानी वो सिकुड़ जाएगी। तो ऑप्शन ए हमारा सही है।
चलते हैं अगले पर क्वेश्चन पर। शाकाहारियों के लिए विटामिन और खनिज का प्रमुख स्रोत है, तो ऑप्शन ए हमारा काला चना और गेहूं। तो देखिए चना जो होता है हमारा प्रोटीन का सोर्स होता है और गेहूं हमारा कार्बोहाइड्रेट का अच्छा सोर्स होता है, तो ये ऑप्शन नहीं है। चावल और सरसों, तो चावल यहाँ पर सोर्स होते हैं बहुत अच्छे कार्बोहाइड्रेट के, लेकिन सरसों यहाँ पर होती है हमारी वसा की। आगे चलते हैं सब्जी और फल। तो सब्जी और फल ऑप्शन सही है क्योंकि सब्जी में बहुत तरह के मिनरल्स यानी खनिज और विटामिन पाए जाते हैं। सेम फल में भी खनिज और विटामिन बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा सही है। ऑप्शन डी की भी हम बात कर लेते हैं कि जो सोयाबीन और दूध है, तो सोयाबीन एक बहुत ज़्यादा अच्छा स्रोत है प्रोटीन का, सबसे ज़्यादा प्रोटीन सोयाबीन के अंदर होती है। और अगर दूध की बात करें तो दूध में विटामिन्स भी होते हैं और मिनरल्स भी होते हैं, लेकिन कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें तो वो कॉम्बिनेशन सही नहीं बैठता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। यदि कोई प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में शून्य आपतन कोण पर प्रवेश करती है तो वह वापस परावर्तित होगी, सीधी जाएगी, दाईं ओर मुड़ जाएगी, 45 डिग्री पर मुड़ेगी। तो देखिए जब भी कोई प्रकाश किरण, हम बात कर रहे हैं विरल माध्यम से सघन में जा रही है, यानी रेयरर मीडियम से जा रही है वो डेंसर मीडियम में, तो जब कोई प्रकाश किरण शून्य आपतन कोण पर जाती है, शून्य आपतन कोण का मतलब हो गया कि वो जो हमारा नॉर्मल है यानी अभिलंब है उससे कोई भी कोण नहीं बनाती है, तो वो प्रकाश की किरण सीधी ही निकल जाएगी, यानी वो किसी भी तरीके से विक्षेपित नहीं होगी, अपने दिशा से नहीं मुड़ेगी और वो सीधी निकल जाएगी, क्योंकि वो जब ज़ीरो आपतन कोण पर जाती है तो वो बिना किसी भी दिशा में विक्षेपित हुए निकल जाती है। तो ऑप्शन बी सही है कि वो सीधी चली जाएगी। चलिए अगला हम बात करते हैं, मरीचिका निम्नलिखित में से किसका दृष्टांत है? केवल प्रकाश के विक्षेपण का, तो बात गलत है क्योंकि वो प्रकाश के विक्षेपण का तो है ही नहीं। केवल प्रकाश के अपवर्तन का, तो केवल प्रकाश के अपवर्तन का नहीं है, और साथ ही केवल प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, तो इसका भी नहीं है। तो मरीचिका जो है वो उदाहरण है प्रकाश के पर अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। इसमें दोनों ही घटना शामिल होती हैं क्योंकि इसमें पहले एक बार अपवर्तन हो, पहले अपवर्तन होता रहता है, उसके बाद एक बार पूर्णांतरिक परावर्तन होता है, फिर से दोबारा अपवर्तन की घटना शुरू हो जाती है। इसी कारण हमें देखिए मरीचिका में लगा हुआ कोई पेड़ रेगिस्तान में, वो इस तरह से हमारे साथ प्रकाश की किरण चलती है, अपवर्तन होता रहता है, होता रहता है, उसके बाद एक लेयर पर जाकर उसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है और वो फिर उसके बाद अपवर्तन होता है और वो चलती रहती हैं और यहाँ पर देखने पर हमें मिलती हैं। यहाँ पर अगर कोई उसको खड़े होकर देखेगा तो उसको लगेगा कि ये जो किरण है वो नीचे से आ रही है और उसको ये नीचे दिखाई देगा। इस घटना को हम बोलते हैं मरीचिका, जो कि अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। इस तरह से ऑप्शन डी हमारा सही है।
अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक तैयार करने के लिए कच्चे माल के रूप में साधारण नमक का उपयोग नहीं किया जाता है? तो चलिए इसकी बात करते हैं। देखिए विरंजक चूर्ण में साधारण नमक का उपयोग किया जाता है, क्योंकि देखिए कच्चे माल के रूप में उसी का उपयोग किया जाएगा जिससे वो बनता है। अब जिसमें होगा ही नहीं तो उसमें कच्चे माल का उपयोग उपयोग करेंगे ही नहीं। तो देखिए इसका सूत्र होता है C A O C L two, तो इसका यूज़ करा जाता है। इसमें क्लोरीन को, क्लोरीन के सोर्स के लिए एन ए सी एल का यूज़ करा जाता है। खाने के सोडा की बात करें तो उसका सूत्र होता है N A H C O three, तो इसमें सोडियम की वजह से इसका उपयोग करा जाता है। धोने के सोडा यानी धावन सोडा की बात करें तो ये होता है N A two C O three dot ten H two O, तो इसमें भी सोडियम के सोर्स के लिए सोडियम सोडियम की ज़रूरत होती है, इसलिए एन ए सी एल का यूज़ करा जाता है। पर प्लास्टर ऑफ पेरिस में सोडियम का यूज़ नहीं किया जाता है। मैं इसका फॉर्मूला आपको बता देता हूँ। इसका प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है C A S O four dot half H two O. तो इसमें ना ही हमें किसी तरफ क्लोरीन की ज़रूरत है और ना ही हमें ज़रूरत होती है सोडियम की, तो इसमें as a raw material N A C L का यूज़ नहीं किया जाता है, यानी ऑप्शन सी सही है। जिसमें रहा है उस क्रिया को क्या कहते हैं जिसमें कुछ खनिज जल को अवशोषित करते हैं, प्रसारित होते हैं और परिवर्तित हो जाते हैं। तो देखिए इस क्रिया को हम बोलते हैं जल योजन। तो ऑप्शन ए हमारा सही है, लेकिन हम आगे बात कर लेते हैं कि और ऑप्शन हमारे कैसे हैं। तो ऑप्शन ए तो सही हो गया क्योंकि जल का जुड़ना उस पर जाकर वो जलयोजन कहलाता है। ऑक्सीकरण की घटना में ऑक्सीजन जुड़ती है, जल अपघटन की क्रिया में जल से अभिक्रिया कराई जाती है और जल जो है वो H और OH के रूप में टूटकर उनसे क्रिया कर लेता है, जल जुड़ता नहीं है पूरा। कार्बोनेटीकरण में CO2 से क्रिया कराई जाती है और कार्बोनेट आयन बनते हैं, इसमें ऑक्सीजन आयन ऑक्सीजन से क्रिया होती है। और जल अपघटन मैंने बताया जो H2O है वो H प्लस और OH माइनस में टूटकर आगे क्रिया कर लेती है। तो ऑप्शन ए हमारा सही है। तो इस तरह से हमारे NDA 1 2021 के सभी क्वेश्चन साइंस के जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो हम मिलेंगे अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नए सेट की जो होगा 2020 का सेट 1। और।